हेलो बच्चों, स्वागत है आपका bookseducation चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिक्स क्लास के honeysuckle बुक से। पाठ है आठवां, यानी कि जो नई किताब है आपकी उसमें आठवां पाठ है और जो पुरानी किताब है उसमें दसवां पाठ है, क्योंकि नई किताबों में कुछ टॉपिक्स आपके हटा दिए गए हैं। तो honeysuckle से चैप्टर एट नंबर है ये न्यू सिलेबस के अनुसार आपके, और इसका चैप्टर का नाम है the banyan tree. Banyan tree यानी कि बरगद का पेड़। बरगद का पेड़ है तो ऑथर ने क्या किया है, ऑथर ने अपने बचपन की कहानी को इसमें लिखा है, अपने समय का एक परिचय उन्होंने लिखा है इसमें। इसमें एक सांप है और एक नेवला है, उन दोनों की किस तरह से लड़ाई होती है उस लड़ाई के बारे में उन्होंने बताया है। तो चलिए चलते हैं, इसका फुल एक्सप्लेनेशन देखेंगे और हिंदी का अनुवाद देखेंगे, साथ में वर्ड मीनिंग भी देखेंगे। तो चैप्टर शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बिफोर you read, पढ़ने से पहले, यानी पढ़ने से पहले आपको इन चीज़ों को जान लेना भी ज़रूरी है कि have you seen a mongoose, कि आपने कभी मंगूज को देखा है। मंगूज का मतलब होता है नेवला। शहरी इलाकों में तो शायद बहुत कम मिलते हैं, जंगलों में मिल जाते हैं, लेकिन ग्रामीण इलाकों में खेतों में बहुत मिलते हैं। A mongoose can fight with, एक मंगूज इनके नेवला है वो फाइट कर सकता है, लड़ सकता है, एंड किल ए स्नैक, और सांप को मार सकता है। स्नैक मीन सांप, किल माने मारना, सांप को मार सकता है और उसे लड़ सकता है। Look at the picture and read the lines given along with them. नीचे दिए गए चित्र को देखिए और उन लाइनों को पढ़िए जो पंक्तियां दी गई हैं, उनके बीच में संबंध देखिए कि क्या है क्या नहीं है। तो चलिए चैप्टर आठ पर चर्चा करते हैं। यह आपका जो पैराग्राफ है वन टू थ्री फोर, उनसे पहले पाठ की शुरुआत में कुछ लाइनें दी हुई हैं, यानी कि उस पाठ की थोड़ी सी समरी दी हुई है। समरी कहें या ऐसे कहें कि जो सेप, जो सांप है और जो नेवला है उसकी लड़ाई के बारे में थोड़ी सी जो मुख्य बातें होती हैं वो इसमें दी गई हैं कि the fight of the cobra and the mongoose is a classical drama often seen in India. The fight of the cobra, cobra की लड़ाई, एंड द मंगूज और नेवला, यानी कि नेवला और सांप की, यानी कि जो नाग की लड़ाई है, कोबरा मीन्स नाग, बहुत जहरीला नाग होता है, नाग की लड़ाई इज ए क्लासिकल ड्रामा, एक क्लासिकल ड्रामा है ऑफन सीन इन इंडिया, जो कि प्राय भारत में देखा जाता है। यानी कि भारत में जो प्राय एक ऐसा ड्रामा है, एक ऐसा नाटक है बहुत पुराना, जो क्या है, सांप और नेवले की लड़ाई से संबंधित है। यानी सांप और नेवले की लड़ाई भारत में बहुत प्रसिद्ध है। And the outcome is largely the same. Outcome यानी जो परिणाम होता है लार्जली अधिकतर the same, एक सेम ही होता है, यानी एक जैसा ही परिणाम होता है कि वो जो नेवला है वो सांप को मार देता है।
The mongoose is not immune the mongoose में जो नेवला है उसमें इम्यून सिस्टम इतना नहीं है to the venomous bite to the venomous bite venomous माने जहरीला बाइट माने काटना। यानी कि सांप उसको डस ले तो उसमें बचाव करने की शक्ति नहीं है, क्योंकि सांप में जहर होता है, जबकि उसमें कोई जहर से बचाव करने वाली कोई चीज़ नहीं है। फिर भी but is faster and quicker in motion than the snake faster तेज है क्विकर और भी तेज है इन द मोशन हिलने में या गति करने में देन द स्नैक सांप की बजाय। सांप की बजाय ये उछलने कूदने में या हिलने डुलने में बहुत तेज है, इसलिए ये अपने आप को बचा जाता है और सांप को मार देता है। तो देखो यहाँ देखने वाली बात क्या है? देखने वाली बात यह है कि सामने वाले के पास चाहे कितनी ताकत है, उसके पास चाहे कैसे ही हथियार है, लेकिन यदि आपके पास फुर्ती है, आपके पास शार्प दिमाग है, तो आप उससे फिर भी लड़ाई जीत सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा खरगोश और शेर वाली जो कहानी है, जहाँ शेर एक एक करके सारे जानवरों को खा जाता है, जब खरगोश की बारी आती है तो वो बड़ा चालाक है और वो क्या करता है, एक कुएँ में एक कुआँ देखता है रास्ते में, तो उसमें उसको अपनी परछाई दिखती है, तो अपना दिमाग लगाता है और शेर को बेवकूफ़ बना करके उसके स्थान से कुएँ के पास ले आता है कि इसमें कोई शेर है दूसरा और ये शेर जो है मुझे खाने की कह रहा था। और शेर जब उस कुएँ में अपनी परछाई देखता है तो उस पर गुर्राता है और उसमें कूद पड़ता है और वो मर जाता है। तो इस तरह से उसने अपनी बुद्धि के बल पर उस शेर की ताकत को जीत लिया। तो ऐसे ही जो नेवला है वो अपने उछल कूद और अपने ताकत की, अपने दिमाग के बल पर क्या करता है, सांप को जीत लेता है, जबकि सांप बहुत जहरीला होता है। The cobra assume a posture to defence and attempts to reach the animal by a sweeping strike. The cobra assume a posture of defence, यानी जो कोबरा है वो क्या अज्यूम कर लेता है, क्या मान लेता है, पोस्चर ऑफ डिफेंस, बचाव की स्थिति को अपना लेता है, and attempt to reach the animal, और उस जानवर तक पहुँचने की कोशिश करता है, प्रयास करता है, अटेम्प्ट करता है, बाय ए स्वीपिंग स्ट्राइक, बड़ी तेज हमले से। But the quick moving mongoose, quick moving mongoose जो बहुत तेजी से हिलता है और उछलता कूदता है, ऐसा नेवला jumps out to reach, jumps out of reach, यानी कि उछल जाता है पहुँच से बाहर, यानी उछल करके उसकी पहुँच से बाहर पहुँच जाता है, एंड और comes at the snake from another, another दूसरी बार में कहा जाता है वो कम्स एट द स्नैक, और सांप के पास उछल करके आ जाता है। यानी जैसे ही सांप उस अपने बचाव के लिए अपने बचाव की पोजीशन बनाता है और उस नेवले पर हमला करता है, तो नेवला उछल करके दूर पहुँच जाता है और फिर अगले पल फिर उछल करके और फिर सांप के पास आ जाता है। तो उसमें इतनी तेजी होती है।
अब direction before the snake can get into striking position again again. Direction before the snake यानी सांप से पहले ही वो क्या करता है, can get into striking position, striking position हमला करने की स्थिति को, अपनी पोजीशन को बना लेता है। कौन? नेवला। This constant movement tires, constant means क्या होता है? निरंतर, यानी कि लगातार इस मूवमेंट से, इस हलचल से, यानी इस लगातार इस तरह के प्रयास करने से टायर्स थक जाता है एंड और डिस्करेज, हतोत्साहित हो जाता है, डिमोरलाइज हो जाता है द स्नेक सांप। यानी बार बार आक्रमण करने के प्रयास से वो क्या होता है, वो थक जाता है और हतोत्साहित हो जाता है। एंड और the mongoose is finally able to leap in close and bury its teeth in the snake's neck. और जो नेवला है वो क्या करता है, मंगूज फाइनली अंतिम रूप से एबल टू लीप, लीप मान होता है छलांग मारना, एबल टू लीप छलांग मारने में सक्षम होता है, इन क्लोज बिल्कुल पास में, एंड और बरी इट्स टीथ अपने दांत, बरी माने गड़ा देता है, बरी मीन्स गड़ा देना, गड़ा देता है इन द स्नेक्स नेक सांप की गर्दन में, और अपने जो दांत हैं वो क्या करता है, वो सांप की गर्दन में गड़ा देता है। Usually severing the joints of its vertebrae. Usually severing माने होता है विच्छेद कर देना, तोड़ देना, यानी अलग कर देता है the joints of vertebra. Vertebra का मतलब होता है कशेरुका, जो गर्दन से इस पीठ की जो रीढ़ की हड्डी है उसको जोड़ती है उसको बोलते हैं कशेरुक। तो उस कशेरुक को क्या करता है, वो उस जॉइंट्स को, जोड़ को तोड़ देता है जो नेवला है। अब देखो ये उसको कैसे पता है कि इसको गर्दन से ही तोड़ना है तब जाके ये मर पाएगा। तो प्रकृति ने ऐसे जानवरों को इनके जन्म से ही ऐसी चीजें दी हैं कि वो पानी में तैरना सीख जाते हैं, दाना चुगना सीख जाते हैं, फाइट करना सीख जाते हैं, है ना। इनको बहुत प्रशिक्षण की जरूरत नहीं होती और ये स्वयं प्रकृति से ही इनको ऐसी चीजें मिल जाती हैं। तो देखो जो कहानी है, है तो ये कहानी, लेकिन इसमें जो वर्ड्स हैं वो बड़े टफ हैं। जो नॉर्मल, अ, रूटीन में जो वर्ड्स होते हैं उनसे अलग हैं, इनमें बहुत सारे कठिन शब्द हैं। तो आप कठिन शब्दों को मैंने यहाँ मीनिंग में भी लिख दिया है, तो आप इनको भी देखते रहें और ध्यान से सुनते रहें। अब पार्ट वन इस कहानी का शुरू होता है। पहला पैराग्राफ है, though the house and grounds belong to my grandparents. अब यहाँ से कहानी की शुरुआत होती है। इससे पहले जो पार्ट बताया गया था वो क्या था, वो, वो एक, अ, जो दंतकथा है या जो एक नाटक ड्रामा होता रहता है यहाँ हमारे यहाँ सांप और नेवले की लड़ाई में, तो उसके बारे में संक्षिप्त में आपको बताया था। लेकिन यहाँ से अब ये कहानी का एक भाग, पहला भाग शुरू होता है। तो पहले मीनिंग्स पर नजर डाल लेते हैं। मैग्निफिकेंट माने होता है भव्य, बनियान माने होता है बरगद, और हंग माने होता है लटकी हुई। ट्विस्टिंग पैसेज, ट्विस्टिंग माने होता है वैसे तो ऐंठा हुआ है टेढ़ा मेढ़ा, और पैसेज का मतलब होता है रास्ता, तो ऐंठा हुआ या टेढ़ा मेढ़ा रास्ता यहाँ पर इसका मीनिंग होगा।
Though the house and grounds belong to my grandparents house घर एंड ग्राउंड्स मैदान बिलोंग टू my grandparents मेरे दादा दादी से संबंधित है। यानी कि जो घर है और जो मैदान है वो क्या है? मेरे दादा दादी का है, मेरा नहीं है। The magnificent old banyan tree भव्य ओल्ड माने पुराना banyan tree बरगद का पेड़ वाज माइन माइन मीन्स मेरा। जो भव्य बरगद का पेड़ है, जो विशाल बरगद का पेड़ है वो मेरा है। चीफली मुख्य रूप से बिकॉज़ क्योंकि ग्रैंडफादर दादाजी एट सिक्सटी फाइव पैंसठ साल के हो चुके हैं could not longer climb up could not यानी कि नहीं सकते लॉन्गर माने लंबे समय तक क्लाइमेट चढ़ना। यानी कि वो लंबे समय तक इस पर नहीं चढ़ सकते नहीं चढ़ सकते, अर्थात उनके चढ़, इस पर चढ़ना उनके बस की बात नहीं है तो बरगद का पेड़ मेरा ही हो गया है। इट्स स्प्रीडिंग फैली हुई ब्रांचेस शाखाएँ, इसकी फैली हुई शाखाएँ which hung to the ground which hung hung माने लटकी हुई हैं टू द ग्राउंड ज़मीन तक। एंड टुक रूट अगेन और उन्होंने क्या किया? रूट अगेन और उन्होंने दोबारा से जड़ बना ली। रूट माने जड़ें। जो बरगद का पेड़ होता है, उसमें आपने देखा होगा कि बरगद के पेड़ की शाखाएँ ऊपर होती हैं, बहुत बड़ा बरगद का पेड़ होता है, लेकिन उसकी शाखाओं से भी जड़ें निकलने लगती हैं नीचे धरती की तरफ़ और नीचे धरती में जाकर के वो फिर जुड़ जाती हैं, अंदर चली जाती हैं। इसलिए its spreading branch which hung to the ground and took root again forming a number of twisting passage twisting passage एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता बनाने में, फॉर्मिंग माने बनाने में, यानी जो उस बरगद पेड़ की जो शाखाएँ हैं, उन शाखाओं से ज़मीन जो जड़ें हैं वो निकली हुई हैं और वो ज़मीन तक जा रही हैं और उन्होंने इस तरह से क्या किया है, एक टेढ़ा मेढ़ा बरगद बरगद के पेड़ पर रास्ता बना दिया है, यानी कि वो जड़ें उससे बरगद के पेड़ से लिपटती हुई जा रही हैं। तीसरा पैराग्राफ क्या कहता है? My first friend was small grey squirrel. Squirrel means होता है गिलहरी, आर्किंग माने होता है वक्र बनाते हुए, इनकी जो तिरछे जैसे धनुषाकृति जैसी होती है। स्निफिंग सूंघते हुए, रिसेंट रिजेंट, इसको रिजेंट बोलेंगे, रिसेंट माने होता है अभी अभी और रिजेंट माने होता है नापसंद करना, डिसलाइक करना। और मोर्सल माने क्या होता है? मोर्सल माने होता है स्मॉल पीस ऑफ फूड, यानी कि भोजन के छोटे छोटे टुकड़े। और डेल्विंग माने क्या होता है? गोइंग डीप इनटू, यानी कि बहुत गहराई तक जाना, अंदर तक जाना। तो my first friend was small grey squirrel, squirrel माने गिलहरी, ग्रे माने भूरे रंग की, जो सलेटे रंग की, एक छोटी सलेटे रंग की जो गिलहरी गिलहरी है वो मेरी पहली वहां पर दोस्त बनी उस बरगद के पेड़ के पास।
आर्किंग his back, अपने पीठ को, बैक मीन्स पीठ, पिछला हिस्सा, अपनी पीठ को क्या कर लिया उसने, आर्किंग कर लिया, बिल्कुल वक्र की आकृति बना लिया जैसे धनुष की आकृति होती है। स्निफिंग इनटू द एयर, और जैसे हवा में कुछ सूंघते हुए अपना सिर क्या कर लिया, ऊपर उठा लिया। He seemed at first to resent my invasion of his privacy. Privacy माने निजता और इन्वेजन माने होता है, आ, उल्लंघन करना या दखल देना। He seemed at the first, he seemed ऐसी प्रतीत हुआ उसको, एट द फर्स्ट सबसे पहले कि रिजेंट माई इन्वेजन, कि मेरे दखल से वो क्या है, नापसंद है, रिजेंट है, ऑफ हिज प्राइवेसी, अपनी प्राइवेसी में, अपनी प्राइवेसी में वो मुझको क्या मान रही थी, दखलंदाजी मान रही थी कि ये कोई आ गया है जो मेरी गोपनीयता भंग करेगा, अर्थात मेरे खेलने में या रहने में आपको अड़चन पैदा करेगा। तो इस वजह से वो क्या था, वो थोड़ा सा अपने आप को असहज महसूस कर रहा था। बट लेकिन when he found that, जब उसने पाया दैट कि I did not arm, मेरे पास कोई हथियार नहीं है, यानी कि कोई डंडा वगैरह नहीं है, माई सेल्फ विद कैटापल्ट और एयर गन, यानी मेरे पास ना तो कोई कैटापल्ट है, यानी गुलेल है, कैटापल्ट मीन्स गुलेल, और एयर गन ना कोई मेरे पास एयर गन है। ही बिकेम फ्रेंडली, वह मेरा मित्र बन गया। जब उसे लगा कि मेरे पास ना तो कोई हथियार नहीं है, ना कोई डंडा है, ना गुलेल है, ना कोई एयर गन है, तो वो मेरा मित्र बन गया। And when I started bringing him pieces of cake, when I started जब मैंने शुरू किया, ब्रिंगिंग लाना, हिम उसके लिए, पीसेस टुकड़े, ऑफ केक केक के, जब मैंने उसके लिए केक के टुकड़े लाना शुरू किया। अब देखो केक के टुकड़े, केक का टुकड़ा और जो चॉकलेट है वो तो बच्चों को भी बहुत पसंद होती है और गिलहरी को भी बहुत पसंद है। तो गिलहरी को ज-, के लिए जब उन्होंने केक के टुकड़े लाना शुरू किया एंड बिस्कुट और बिस्कुट भी लाना शुरू किया, तो he grew quite bold, he grew quite bold, वह क्या हो गई, बिंदास हो गई, बिल्कुल निडर हो गई मुझसे। एंड वाज सून, जल्दी ही, taking morsels from hand, morsels भोजन के जो छोटे टुकड़े होते थे, फ्रॉम हैंड मेरे हाथ से, टेकिंग ले लेती थी, यानी वो भोजन के टुकड़े मेरे हाथ से स्वयं ले लेती थी। बिफोर लॉन्ग, बिफोर लॉन्ग लंबे समय से पहले, he was delving into my pocket before long, यानी लंबा समय होने से पहले, इसका मतलब हो गया कि उसके बाद जब मैंने उसके लिए ऐसा खाना खिलाना शुरू किया और वो मेरा मित्र बन गया, तो उसके बाद क्या हुआ, he was delving into my pocket, delving माने घुस जाती, अंदर तक चली जाती, इनटू माई पॉकेट मेरी जेब में, यानी वो मेरी जेब में अंदर तक चली जाती, मेरे जेब में घुस जाती, एंड हेल्पिंग हिमसेल्फ और स्वयं की मदद करती हुई, टू वट एवर जो कुछ भी, ही कुड फाइंड मिलता, यानी कि मेरे जेब में वो घुस जाती और जेब में जो कुछ भी उसको मिलता, He was ही, मिलता उसको वो ले लेती। He was a very young squirrel, वह बहुत छोटी गिलहरी थी। एंड his friends, उसके दोस्त, एंड रिलेटिव्स, और उसके जो परिवार वाले हैं वो क्या कर रहे हैं, उसके जो दोस्त हैं और जो रिलेटिव हैं वो क्या महसूस करते हैं, probably thought him foolish and headstrong for trusting a human. यानी कि उसके जो दोस्त हैं और जो परिवार वाले हैं वो शायद सोच रहे होंगे कि ये या तो मूर्ख है या जिद्दी है। क्यों? क्योंकि इसने क्या किया, ट्रस्ट ए ह्यूमन, एक ह्यूमन पर, एक मनुष्य पर इसने विश्वास किया है। अब ऐसा क्यों सोच रहे हैं? क्योंकि जो मनुष्य है वो क्या करता है, ज़्यादातर जो जानवर हैं उनको या तो भगा देता है या फिर उनको मार देता है, तो उनका इन पर विश्वास नहीं है। In the spring when the banyan tree was full of small red figs, जब स्प्रिंग, स्पायरिंग नहीं स्प्रिंग, स्प्रिंग माना होता है वसंत ऋतु, जब वसंत ऋतु का मौसम आता है, banyan tree जो बरगद का पेड़ है, was full of small red figs, यानी उसमें क्या होता है, छोटे छोटे लाल अंजीर लगते हैं। फिग मान क्या होता है, अंजीर, उसमें छोटे छोटे लाल अंजीर लगते हैं। देखो अंजीर का पेड़ वैसे एक अलग होता है, अंजीर का पेड़ अलग भी होता है जिसमें मोटे मोटे अंजीर लगते हैं, जो बाजार में बिकते हैं आपने देखे होंगे, वो वो पेड़ अलग होता है और इसमें छोटे छोटे अंजीर लगते हैं। तो जब banyan tree में जब फिग्स लगते हैं, जब अंजीर लगते हैं, बर्ड्स ऑफ ऑल काइंड्स, सभी प्रकार के पक्षी, would flock into its branches, would flock into its branches, इसकी शाखाओं पर आकर के क्या कर जाते हैं, वो बैठ जाते हैं, इसकी पूरी शाखाएँ भर जाती हैं। द रेड बॉटम्ड बुलबुल, लाल तले वाली बुलबुल जो होती है, चीयरफुल, आनंद, बिल्कुल प्रसन्न चित्त होती है, एंड ग्रेडी और लालची भी होती है। पैरट्स, तोते, मैना एंड क्रॉज और कौए, स्क्वेबलिंग, स्क्वेबलिंग माने होता है झगड़ा करना, आपस में वो झगड़ा करते रहते हैं, इसको क्वारलिंग भी बोलते हैं, क्वारलिंग विद वन अनदर, एक दूसरे से। यानी ये क्या है, ये एक दूसरे से झगड़ा भी करते हैं और खुश भी रहते हैं, क्योंकि इनको क्या मिलती है वहां पर, अंजीर मिलती है लाल लाल। ड्यूरिंग द फिग सीजन, किसके दौरान, एक फिग दौरान, फिग जो सीजन होता है यानी जिस मौसम में अंजीर लगती हैं उसके दौरान the banyan tree was the noisiest, सबसे ज्यादा शोर वाला, नॉइजिएस्ट सबसे ज्यादा शोर वाला प्लेस इन द गार्डन, बगीचे में, बगीचे में सबसे ज्यादा शोर वाला गार्डन बन जाता है। कब? जब इसमें अंजीर लगने का समय होता है।
तो अंजीर लगने के समय में बहुत सारे पक्षी इस पर आकर के बैठ जाते हैं। अभी देखो बरगद का पेड़ है, ये आप देख रहे हैं, ये इसमें शाखाओं से जो ये नीचे लटकी हुई हैं, धागे जैसे आपको लग रहे हैं मोटे मोटे, ये क्या है, ये जड़ें हैं, इस शाखाओं से निकलती हैं और ज़मीन में आकर के टच हो जाती हैं। ऊपर गिलहरी के गिलहरियाँ बैठी हुई हैं, नीचे भी गिलहरी है, और जो लेखक है वो उसके लिए कुछ खिला रहा है, बिस्कुट खिला रहा है। Heavily up the tree, heavily up the tree I had built a crude platform where I would spend the afternoons. Halfway up the tree, यानी कि पेड़ की आधी ऊंचाई पर, I had built a crude platform. Crude platform का मतलब होता है कच्चा मंच, प्लेटफॉर्म मीन्स मंच, एक कच्चा मंच मैंने पेड़ की आधी ऊंचाई पर बना लिया। वेयर I would spend, जहां मैं व्यतीत करता है, स्पेंड माने व्यतीत करना, द आफ्टरनून्स, दोपहर के बाद, दोपहर के बाद का जो समय है मैं उसी मंच पर क्या करता, व्यतीत करता था, वहीं जाकर के बैठता था। When it was not too hot, जब वहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं होती थी। तो लेखक क्या करता था, वहाँ बरगद के पेड़ पर एक मचान बना करके वो बैठ जाता था। I could read there, मैं वहाँ पढ़ता। प्रॉपिंग माई सेल्फ, प्रॉपिंग माने सहारा लेना, माई सेल्फ माने स्वयं का, अगेंस्ट द ट्री, पेड़ के, यानी मैं पेड़ का सहारा लेकर के बैठ जाता था। With a cushion from the living room, cushion means गद्दी, यानी कि जो आ, हमारे रहने के कमरे में जो हमारी तकिया होती है, जो ऐसी पिलो जिसको बोलते हैं, उस गद्दी की तरह मैं उस पीठ का सहारा लगा करके उससे बैठ जाता था। ट्रेजर आइसलैंड, ये किताबें पढ़ते थे वो, Treasure Island, Huckleberry Finn and the story of the of doctor Dolittle Dolittle were some of the books, इनकी ये किताबें हैं यहाँ तक, ये उनकी किताबों के नाम हैं जिनको पढ़ा करते थे। Were some of the books that made up my banyan tree library, मैंने banyan tree पर अपनी एक लाइब्रेरी बना रखी थी किताबों की, जो कि ये मेरी उस लाइब्रेरी की किताबें हैं। तो इस तरह से वो बनियान के ट्री पर, यानी कि जो बरगद का जो पेड़ था उस पर वो क्या करते थे, पढ़ते रहते थे। When I did not feel like reading, जब मुझे पढ़ना वहाँ अच्छा नहीं लगता था, तो आई, मैं could look down through the leaves, look down through the leaves, पत्तियों से होकर के नीचे देखने लग जाता। एट द वर्ल्ड बिलो, नीचे की दुनिया को, कौन सी नीचे की दुनिया को, जो पेड़ की, जो बरगद के पेड़ के नीचे की दुनिया है जहाँ जीव जंतु बैठते थे, मैं उस दुनिया को देखने लग जाता था। And no one particular afternoon, I had a grandstand view of that classic of the Indian wilds, a fight between a mongoose and mongoose and a cobra. और एक पर्टिकुलर आफ्टरनून यानी एक दोपहर बाद I had grand stand view मैंने एक भव्य दृश्य देखा। क्या देखा? Classical of the classic of the Indian wilds यानी भारत के जंगल। भारत के जंगल का कि मैंने क्लासिक दृश्य देखा और वो दृश्य क्या था? A fight between a mongoose and cobra. Cobra और मंगूज के बीच में जो फाइट है, जो लड़ाई है, वो मैंने वहाँ देखी। अब क्या लड़ाई थी, कैसे कैसे लड़ाई हो रही थी, उसका ब्यौरा पार्ट सेकंड में है। इस पार्ट सेकंड में उसकी लड़ाई कैसे होती है, कैसे कैसे दोनों अपनी अपनी तरकीबें निकालते हैं, उसके बारे में है। पहले इसकी मीनिंग देख लेते हैं। मीनिंग थोड़ी टफ है। ब्रीजेस, ब्रीजेस माने होता है हवा, वैसे विंड माने हवा होता है। ड्रोजी माने उनींदापन, जब नींद आने को होती है। स्विम माने तैरना, ह्यूज माने विशाल, बड़ा, क्लम्प माने झुंड, इमर्ज माने प्रकट होना या आ जाना, ग्लाइडिंग माने मूविंग स्मूथली यानी कि धीरे बड़े आ, आसानी से गति करना या उछलना कूदना। ठीक है, हाँ ये क्लम्प है, clump, C U C L U M P, clump, clump माने झुंड होता है। ठीक है, हाँ स्पेलिंग मिस्टेक है। तो सेवेंथ पैराग्राफ जो है, द वार्म ब्रीजेस, गर्म हवाएं, ऑफ अप्रोचिंग समर, गर्मियों का मौसम आते आते, गर्मियों का मौसम आते आते गर्म हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं, लू चलना शुरू हो जाती हैं। हैड सेंट एवरीवन, हर एक किसी को भेज देती हैं, इंक्लूडिंग द गार्डनर, गार्डनर माने माली, माली तक को भी, इनटू द हाउस, घरों में, यानी कि माली तक भी अपने घर के अंदर चला जाता है गर्म हवाओं की वजह से। I was feeling drowsy, I was feeling drowsy, मैं उनींदापन महसूस करता हूँ, वंडरिंग, आश्चर्यजनक, if I should go to the pond, कि मैं तालाब के पास चला जाऊं, एंड हैव ए स्विम, और तैरूं, विद रामू, रामू के साथ, एंड द बफेलोज, और भैंसों के साथ। तो ग्रामीण इलाकों में क्या है, तालाब होते हैं, तो वहाँ तालाबों में भैंसें भी नहाती हैं और जो बच्चे उनको भैंसें चराने जाते हैं, लोग चराने जाते हैं, वो भी उनके साथ नहाने लग जाते हैं। तो वो लेखक सोचता है कि जब मुझे नींद आने को होती तो मैं क्या करता, मुझे ऐसा लगता कि मैं तालाब में चला जाऊं और रामू के साथ और भैंसों के साथ तैर करके नहाऊं। When I saw a huge black cobra, जब मैंने एक विशाल ब्लैक कोबरा को देखा, काले रंग के, किसको देखा, कोबरा को देखा, नाग को देखा, gliding out of a clump of cactus, cactus की झुंड से, एंड कैक्टस का जो झुंड था वहां से ग्लाइडिंग आउट बाहर निकला।
क्या हुआ? धीरे धीरे बाहर निकल रहा था। At the same time a mongoose emerged at the same time उसी समय पर मंगूज इमर्ज्ड मंगूज भी प्रकट हो गया। फ्रॉम the bushes झाड़ियों से एंड वेंट स्ट्रेट और सीधा चला गया फॉर द कोबरा कोबरा के पास। सीधा कोबरा के पास वो आने लगा। यानी कि उधर से सांप निकल के आ रहा है और इधर से कौन निकल के आ रहा है? मंगूज, यानी कि नेवला निकल करके आ रहा है। In a clearing beneath the banyan tree banyan tree बरगद के पेड़ के क्लियरिंग बेनीथ बिल्कुल नीचे, जो क्लियरिंग बेनीथ मतलब नीचे जो खाली जगह है, यानी कि बरगद के पेड़ के नीचे जो साफ़ सुथरी खाली जगह थी they came face to face वे दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ गए। अब आमने सामने आकर के वो क्या कर रहे हैं? द कोबरा न्यू कोबरा जानता है के एन ई डब्ल्यू न्यू माने जानता है नो मीन्स जानना और न्यू माने जानता था सेकंड फॉर्म है। द कोबरा जानता था only too well that the grey mongoose उस भूरे नेवले के बारे में वो जानता था कि थ्री फीट लॉन्ग तीन फीट लंबा वाज ए सुपर्ब फाइटर कैसा फाइटर है ये? सुपर्ब फाइटर है, यानी कि बहुत अच्छा योद्धा है। क्लेवर चतुर एंड अग्रेसिव और आक्रामक है। <clears throat> वो इस नेवले की इन खूबियों से परिचित था but the cobra too was a skillful and experienced fighter लेकिन फिर भी जो कोबरा था वो भी क्या था? स्किलफुल कुशल और अनुभवी योद्धा था। एक्सपीरियंस्ड अनुभवी फाइटर योद्धा। कोबरा भी कम उससे बड़ा योद्धा नहीं था। ही कुड मूव स्विफ्टली वह तेज़ी से हिल सकता था या अपने वेग से अपनी दशा बदल सकता था एंड स्ट्राइक और हमला कर सकता। With the speed of light light की स्पीड से, यानी बिजली की गति से वो क्या कर सकता था? अपने दुश्मन पर हमला कर सकता था। इतना महान योद्धा था। And the sacs behind his long sharp fangs the sacs sac का मतलब होता है थैलियाँ pouch a part of animal और plant shaped like a bag यानी बैग के टाइप की जो आकृति होती है, जो उसमें होता है, उसमें उसका सांप का क्या होता है, जहर भरा रहता है। Behind his long sharp fang fang fangs मतलब होता है जो उसके दांत होते हैं, नुकी पहने, उन दांतों के पीछे क्या है, एक थैली छिपी हुई है were full of deadly poison भयानक जहर से भरी हुई थी। It was to be a battle of championship it was to be a battle of championship वो जो कि चैंपियन जो युद्ध के चैंपियन के लिए क्या होती थी, वो एक बड़ी वजह होती थी, जिसके कारण जो सांप है वो अपना युद्ध जीत पाता है, क्योंकि उस पास क्या होता है, जहर की थैली होती है। जब भी उसको ज़रूरत महसूस होती है वो क्या करती है, क्या करता है, उस जहर की पोटली में से जहर निकाल करके अपने जानवर के शरीर में प्रवेश करा देता है और जानवर मर जाता है।
Hissing defiance defiance hissing defiance his forked tongue darting in and out. Hissing defiance, hissing माने होता है फुसकारते हुए, डिफाइंस माने ललकारना, इंग्लिश में इसको बोलते हैं रेबेलियन, रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस यानी चुनौती देता है, ललकारता है। डार्टिंग लपलपाती हुई यानी कि या लहराती हुई, फॉर्क्ड चिरी हुई, सांप की जो जीभ होती है बीच में से चिरी हुई होती है। स्पाइन माने रीढ़, स्पेक्ट, स्पेक्टिकल्ड गोल निशान, हुड माने सांप का जो फन होता है। हिसिंग डिफाइंस फुसकार मारते हुए ललकारता है, his forked टंग चिरी हुई जीभ से, डार्टिंग इन एंड आउट लप लपाते हुए अंदर और बाहर की तरफ, अपनी चिरी हुई जीभ को बार बार लप लपा रहा है, अंदर और बाहर कर रहा है, और उस नेवले को क्या कर रहा है, वो ललकार रहा है। The cobra raised three of six feet off the ground. Cobra raised, cobra ऊपर उठ गया, थ्री तीन फुट ऑफ his six feet, यानी अपनी लंबा, आ, वो क्या हुआ, कोबरा जो है वो छह फीट लंबाई का, उसमें से तीन फुट वो आधा ऊपर उठ गया ऑफ द ग्राउंड जमीन से। एंड और स्पीड हिज कोबरा, कोबरा फैल गया, स्पेक्टेकल फैला लिया उसने, स्पेक्टिकल हुड, स्पेक्टिकल हुड यानी जो उसका क्या होता है, आ, गोल निशान वाला जो उसका फन है वो उसने फैला लिया, चौड़ा कर लिया उस फन को। The mongoose bushed his tail, उस मंगूज ने भी क्या किया, अपनी जो पूंछ है उसको क्या कर लिया, बुश कर लिया, बुश कर लिया, यानी कि उसको फैला लिया। The long hair on his spine stood up, long hair लंबे बाल, ऑन हिज स्पाइन उसकी रीढ़ पर, स्टूड अप खड़े हो गए, लंबे बाल उसकी रीढ़ पर खड़े हो गए। किसकी रीढ़ पर खड़े हो गए थे? नेवले की रीढ़ पर। नेक्स्ट, धो, इसको थो भी बोलते हैं, दो भी बोलते हैं। द कॉम्बेटेंट्स जो योद्धा, वर थे अनअवेयर जागरूक नहीं थे, ऑफ माय प्रेजेंस मेरी उपस्थिति से, इन द ट्री पेड़ में। जो योद्धा थे यानी सांप और नेवला, वो मेरी उपस्थिति से वहां अभिज्ञ थे, यानी जानकार, उनको जानकारी, मेरी उपस्थिति की जानकारी उनको नहीं थी, अनजान थे वो मेरी जानकारी, मेरी उपस्थिति से कि मैं वहां पर बैठा हुआ हूं। They were soon made aware, they were soon made aware, वो जल्दी ही जागरूक हो गए या उनको पता लग गया, ऑफ द अराइवल पहुंचने का, of two other spectators. Spectator का मतलब होता है दर्शकगण, जो वहां पर देखते हैं, तमाशा देखते हैं, यानी कि उनको दूसरे जो दो दर्शक आए उनके बारे में उनको तुरंत पता लग गया। वन वाज ए मैना, उनमें से एक मैना थी, the other a jungle crow, और दूसरा था जंगल का कौवा।
फॉर बैटल, युद्ध के लिए। एंड और had settled on the cactus to watch the outcome. Settled on the cactus, cactus के पेड़ पर बैठ गए, टू वॉच द आउटकम, परिणाम को देखने के लिए। आउटकम मीन्स परिणाम। जो उस युद्ध का परिणाम होने वाला था उस परिणाम को देखने के लिए वो उस कैक्टस के पेड़ पर बैठ जाते हैं, कौवा और मैना। और देखो ये लास्ट तक बने रहते हैं और कौवा तो मर भी जाता है। Had they been content only to watch, had they been content only to watch, only to watch केवल देखने तक। यदि वो केवल देखने के लिए आते तो all would have been well, तो सब कुछ ठीक होता, विद बोथ ऑफ देम, उन दोनों के साथ। <coughs> यदि वो केवल देखने के लिए आते तो दोनों के लिए ठीक रहता, ये कहने का मतलब है। ये लेखक ने क्यों कहा? क्यों? क्योंकि वो केवल उन्हें देख नहीं रहे थे, वो अपना मौका ढूंढ रहे थे कि उन्हें सांप को खाने का मौका कम मिले। तो कौवा इस इस, अ, मामले में बेचारा मारा जाता है। तो इसलिए लेखक ने यहाँ पर लिखा है कि यदि वो देखने तक सीमित रहते तो ठीक रहते, उनको कोई हानि नहीं होती। द कोबरा स्टूड, कोबरा खड़ा हो गया on the defensive, defensive mode में, यानी कि सुरक्षा के मोड में वो खड़ा, खड़ा हो गया। स्विंग स्लोली, धीरे धीरे लहरा रहा था, फ्रॉम साइड टू साइड, एक साइड से दूसरी साइड में, एक तरफ से दूसरी तरफ अपने फन को लहरा रहा था। ट्राइंग टू मेस्मराइज, मेस्मराइज का मतलब होता है सम्मोहित करना, यानी जैसे किसी को सम्मोहित कर रहा है, अपने वश में कर रहा है। द मैंगूज, मंगूज नेवले को into making a false move, false move दिखावटी जो, अ, हिलना डुलना होता है उसको बनाने के लिए वो क्या करता है, धीरे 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 हिलता है साइड से साइड, और क्या करता है वो उसको वशीभूत करने की कोशिश करता है, सम्मोहित करने की कोशिश करता है। But the mongoose knew the power of his opponent's glassy, glassy mean शीशे जैसी, अपोनेंट माने विरोधी, लेकिन नेवला जो है वो जानता था अपने विरोधी, शीशे जैसे विरोधी की ताकत को जानता था कि अनविंकिंग आई, जो उनकी शीशे जैसी जो क्या है अपलक आँखें हैं, अपलक का मतलब, अ, जो झपकती नहीं है, ऐसी आँखों की ताकत को वो जानता था। एंड और refuse to meet to them, और उनसे मिलने से वो मना कर देता है। अर्थात वो अपनी नज़रें सांप की नज़रों से नहीं मिलाता है, यानी नज़रें मिलाएगा तो क्या होगा कि सांप की जो पलक तो होते नहीं, पलक झपका रहता नहीं, तो उसकी दृष्टि हमेशा बनी रहती है। Instead he fixed his gaze at a point, instead he fixed, वह जमा कर लेता है, एक जगह पर फिक्स कर लेता है, his gaze at a point, एक केंद्र पर, just below the cobra's hood, below माने नीचे, कोबराज हुड माने कोबरा के फन के, कोबरा के फन के नीचे वो अपनी दृष्टि को क्या कर लेता है, फिक्स कर लेता है, एंड ओपनड द अटैक, और हमला शुरू कर देता है। तो नेवला बड़ा चा-, चतुर था, चालाक था, उसने नज़रों से, सांप की नज़रों से नज़रें नहीं मिलाई, उसने क्या किया, अपना पॉइंट देखा कि मुझे इस फन के नीचे अटैक करना है।
Moving forward quickly until he was just within the cobra's reach. Moving forward quickly, बहुत तेजी से उछल कूद करते हुए, he was just within the cobra's reach, वह क्या कहाँ पहुंच गया? कोबरा के पास पहुंच गया। The mongoose made a pretend move to one side, mongoose ने पहले ही एक साइड में अपने आप को अलग कर लिया, यानी कि जैसे ही वो सांप के पास पहुंचता वो अपने आप को अलग कर लेता। कहने का मतलब क्या है, वो सांप के पास पहुंचता लेकिन एकदम से पीछे हो जाता। सांप जैसे उस पर झपट्टा मारने की कोशिश करता वो वहां से उछल करके दूर हो जाता। इमीडिएटली द कोबरा स्ट्रक, और इमीडिएट कोबरा ने क्या किया, इमीडिएटली तुरंत ही स्ट्रक किया, हमला कर दिया। His great hood, great hood came down so swiftly, उसका जो ग्रेट हुड है, जो फन है, वो क्या आया, came down so swiftly, swiftly मन तेजी से, तेजी से नीचे आया। That I thought nothing could save the mongoose, कि मंगूज को अब कोई नहीं बचा सकता। जैसे ही उसका फन एकदम तेजी से आया, मुझे लगा कि अब उस नेवले को कोई नहीं बचा सकता। But the little fellow jumped neatly to one side, but लेकिन the little fellow, little fellow जो छोटा सा जीव था, जंप्ड नीटली, एकदम से जंप मारा उसने, उछाल मारी, टू वन साइड, एक साइड में एकदम से उसने उछाल मारी। एंड और डार्टेड इन, देखो डार्टेड इन का मतलब होता है झपट्टा मारना, और डार्टेड अवे इसका मतलब होता है दूर चला जाना। तो डार्टेड इन झपट्टा मारा, एज स्विफ्टली तेजी से, एज द कोबरा, जैसे कोबरा ने मारी थी, जैसे कोबरा ने तेजी से छलांग मारी थी, यानी झपट्टा मारा था, आक्रमण किया था, ठीक उसी तरह से नेवले ने भी उस पर झपट्टा मार दिया। बिटिंग द स्नेक, सांप, सांप को काटते हुए, ऑन द बैक, पीठ पर, यानी सांप की पीठ पर काटते हुए, एंड डर्टिंग अवे, दूर चला गया, अगेन आउट ऑफ रीच, पहुंच से बाहर, सांप की पहुंच से बाहर दूर चला गया, यानी उछल करके सांप की पीठ पर काट भी दिया और फिर उछल करके वापस चला गया जहां तक सांप नहीं पहुंचता था। अब आगे क्या होता है, एट द सेम मोमेंट, उसी क्षण, that the cobra struck, cobra भी स्ट्रक करता है, हमला करता है। The crow and the myna, कौवा और मैना, हर्ल्ड, हर्ल्ड माने फेंके गए, देमसेल्व्स एट हिम, Only to collide heavily in mid air, shriek mid air, only to collide heavily in mid air, यानी जो कौवा है और जो मैना है वो क्या हुए, हर्ल्ड माने फेंके गए, देमसेल्फ स्वयं के द्वारा, यानी वो स्वयं एक उड़े उसके ऊपर, किसके ऊपर, सांप के ऊपर, लेकिन ओनली टू कोलाइड माने टकरा गए, हैवीली बहुत तेज, इन मिड एयर हवा में, हवा के मध्य में बहुत तेज से वो टकरा गए। श्रीकिंग इंसल्ट, श्रीकिंग इंसल्ट माने होता है गाली देते हुए, एट द ईच अदर एक दूसरे को, दे रिटर्न वापस आ गए, to the cactus plant cactus के पौधे पर, एक दूसरे को गाली देते हुए वापस आ गए, यानी ऐसा लग रहा था उनके बोलने से। A few drop of blood, drop माने बूंदें, यानी खून की कुछ बूंदें, ग्लिस्टॉन्ड, ग्लिस्टन माने चमक रही थी, on the cobra's back, cobra की पीठ पर, खून, खून की कुछ बूंदें कोबरा, कोबरा के, आ, पीठ पर चमकने लगी। क्यों, क्यों चमक रही थी? क्योंकि नेवले ने उसको पीठ पर काट लिया था। Cobra struck and missed, the cobra struck and missed, cobra ने हमला किया और चुक गया। Again the mongoose, the mongoose sprang aside, दो जो, अ, मंगूज था, स्प्रैंग माने उछला, असाइड माने बगल में। जैसे ही कोबरा ने हमला किया तो जो मंगूज है वो बगल में उछल गया। Jumped in and bit, jumped माने फिर उछला, एंड बिट और काट लिया। यानी सांप ने जब उस पर हमला किया तो सांप चूक गया और जो नेवला है वो उछल करके बगल में चला गया और फिर उस पर कूदा और फिर सांप को काट लिया। Again the birds dived at the snake, again माने दोबारा, बर्ड्स माने पक्षियों, कौन कौन से पक्षी, मैना और कौवा, उन दोनों पक्षियों ने फिर से डाइव लगाई, यानी फिर से उस पर गोता लगाने की कोशिश की, किस पर, सांप पर। Bumped into each other instead and return shrinking to the safely, uh, safety of the cactus. Bumped into each other instead, यानी इंस्टीड के बजाय, फिर क्या हुआ, यानी जैसे वो पहली बार गए थे तब वो क्या हुआ, उनका निशाना नहीं लगा और वो एक दूसरे से टकरा करके ही वापस आ गए। इस बार भी क्या हुआ, इस बार भी वो एक दूसरे पर ही टकरा गए और फिर वापस आ गए। रिटर्न श्रिंकिंग, श्रिंकिंग माने, आ, रोते हुए या चिल्लाते हुए, आ, to the safety of the cactus, वापस सुरक्षित कहाँ गए, कैक्टस के पेड़ पर वो आकर के बैठ जाते हैं।
The third round follow the same course as the first. तीसरा राउंड भी पहले की तरह ही शुरू हुआ। कौन सा तीसरा राउंड? सांप का और नेवले का। But with one dramatic difference, लेकिन एक नाटकीय अंतर था। ड्रामेटिक डिफरेंस, नाटकीय अंतर। The crow and the myna, जो कौवा है और जो मैना है, still determined to take part in the proceeding. वो क्या, क्यों डटे रहे वहाँ पर? इसलिए डटे रहे कि उनको उसमें भाग लेना था, उस प्रक्रिया में, युद्ध की प्रक्रिया में उनको भाग लेना था। क्यों? क्योंकि वो भी सोच रहे थे कि इसमें से थोड़ा सा खाने के लिए उनको भी मिल जाए। Dived at the cobra, cobra पर फिर से उन्होंने उछाल मारी, यानी गोता मारा, आक्रमण किया। But this time they missed, इस समय इस बार वे चूक गए, ईच अदर, एक दूसरे को भी, as well as their mark, mark माने होता है लक्ष्य, अपने लक्ष्य को एक दूसरे, एक दूसरे को भी वो चूक गए, ना तो अपने लक्ष्य पर पहुंच पाए और ना ही वो एक दूसरे से टकराए। क्या हुआ? The myna flew on, मैना तो उड़ गई, एंड रीच्ड इट्स पर्च, और अपने बैठने के स्थान पर पहुंच गई। पर्च मीन्स बैठने का स्थान। But the crow tried to pull up in mid air, लेकिन जो कौवा है उसने क्या कोशिश की, pull up in mid air, हवा में, अ, ऊंचाई तक जाना, एंड टर्न बैक, और वापस आना। वापस आने की उसने कोशिश की। इन द सेकेंड, एक, अ, सेकेंड में, that it took the bird to do this, the cobra whipped his head back and struck the great force. और देखो यहाँ सेंटेंस बहुत लंबा है, मैंने आपको पहले बताया था कि जो वर्डिंग है वो थोड़ी टफ है नॉर्मल पार्ट के, तो यहाँ क्या है, वर्डिंग टफ है, सेंटेंस भी बड़े लंबे लंबे हैं, बिल्कुल नॉर्मल सेंटेंस नहीं कि एक एक लाइन के सेंटेंस हो। इन द सेकेंड, दूसरी बार, that it took the bird to do this cobra whipped, यानी कि उसने क्या किया, उस पक्षी को लिया, कोबरा व्हिप्ड, कोबरा ने व्हिप्ड माने मुड़ करके, his head अपने सिर को, बैक माने वापस, यानी कि जैसे ही कौवा वापस आया तो कोबरा ने अपने सिर को वापस घुमा करके एंड स्ट्रक माने हमला कर दिया, विद ग्रेट फोर्स, पूरी ताकत से, पूरी ताकत से उस कौवे पर हमला किया। हिज स्नॉट, उसकी थूथन, जो को-, सांप का जो मुंह होता है उसको थूथन बोलते हैं, स्नॉट बोलते हैं। His snout thudding against the crow's body, crow's body कौवे के शरीर से जाकर के टकरा गई, यानी पूरी ताकत के साथ सांप ने हमला किया और सांप का जो थूथन था वो उस कौवे की बॉडी से टकरा गया, अर्थात सांप ने कौवे को काट लिया।
I saw the bird flung nearly twenty feet across the garden. I saw मैंने देखा, द बर्ड फ्लंग नियरली, तो जो पक्षी है कहाँ जाकर गिरा, नियरली ट्वेंटी फीट, बीस फीट दूर, अक्रॉस द गार्डन, गार्डन में, बगीचे में लगभग बीस फुट बीस फीट दूर जाकर के वो पड़ा। इट फ्लटर्ड, वह फड़फड़ा रहा था, अबाउट फॉर ए वाइल, एक क्षण के लिए, एक क्षण के लिए फड़फड़ाया, देन ले स्टिल, और लेट गया। कहने का मतलब सांप का जहर उस जैसे उसके शरीर में फैला वो खत्म हो चुका था। द मैना रिमेन्ड, मैना बची रही on the cactus plant, cactus के पेड़ पर, कैक्टस के पौधे पर वो बैठी रही। एंड व्हेन, और जब the snake and the mongoose return to the fight, snake और मंगूज रिटर्न माने वापस आए, टू द फाइट लड़ने के लिए, वेरी वाइजली बड़ी बुद्धिमत्ता से, डिसाइड, डिसाइडेड निश्चय किया, नॉट टू इंटरफेयर अगेन, दोबारा से इंटरफेयर नहीं करेगी, दोबारा से दखल नहीं देगी। क्यों? क्योंकि उसने देख लिया कि कौवा मर गया। The cobra was weakening, cobra was weakening, cobra कमजोर हो चुका था, कमजोरी महसूस कर रहा था। And the mongoose walking fear, fearlessly up to it, up to it fearlessly, निर्भीक होकर के, और जो मंगूज था वो निडर होकर के उसके पास जा रहा था। Raised himself on his short legs, raise himself बड़ा कर लिया, खड़ा कर लिया, शॉर्ट लेग्स अपने छोटे पैरों पर, अपने छोटे पंजों पर वो खड़ा हो गया। And with a lightning snap had the big snake by the snout. अब क्या हुआ, विद ए लाइटनिंग स्नैप, बिजली की तस्वीर की तरह, यानी कि जैसे बिजली एकदम बिजली कौनती है, ठीक उसी तरह से उस बड़े सांप के थूथन पर, कहां पर, थूथन पर पहुंच गया। The cobra writhed, writhed and lashed about in a frightening manner and even coiled itself about the mongoose. देखो सेंटेंस कितना लंबा है, यहां से लेकर के और यहां नीचे तक लंबा है, अभी तो और आगे भी है, यहां तक है ये, तो तीन लाइन का सेंटेंस है। The cobra writhed and lashed about in a frightening manner. जो कोबरा था उसने क्या किया, अपने आप को इकट्ठा कर लिया। क्यों कर लिया? क्योंकि जो मंगूस था, मंगूस ने उस सांप के थूथन पर धावा बोल दिया और उसको पकड़ लिया। तो कोबरा ने क्या किया, अपने आप को and even coiled itself about the mongoose, नेवले के चारों तरफ कुंडली मार ली, अर्थात उसको नेवले को अपने शरीर में उसने लपेट लिया। बट टू नो अवेल, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ, उसे सफलता नहीं मिली अपने आप को बचाने में।
The little fellow जो छोटा सा जीव हंग ग्रिमली ऑन ग्रिमली माने मजबूती से हंग माने लटक गया। वो मजबूती से उसके थूथन पर लटक गया, यानी कि उसके सांप के मुँह पर लटक गया, उसके फन को उसने पकड़ लिया। Until the snake had ceased to struggle until जब तक स्नैक्ड हैड कीज्ड माने बंद कर दिया टू स्ट्रगल संघर्ष करना। जब तक कि उस सांप ने संघर्ष करना बंद नहीं कर दिया, वो उसकी थूथन से लटका रहा। He then smelt among the quivering length he then smelt फिर उसने सूंघा along its quivering length quivering माने कांपती हुई पूरी लंबाई। यानी उसे कांपते हुए पूरे शरीर को उसने फिर से सूंघा कि कहीं से जीवित तो नहीं है। Gripped it round the hood gripped it round the hood उसने उसके फन को फिर से पकड़ लिया ग्रिप्ड माने पकड़ लिया and dragged in it into the bushes dragged माने खींच ले गया इनटू the bushes झाड़ियों में। और फिर उस सांप को अपनी झाड़ियों में खींच ले गया। The myna dropped cautiously to the ground मैना सावधानी से ग्राउंड पर उतरी। <clears throat> ड्रॉप्ड उतरी। हॉप्ड और कूदी। अबाउट पियर्ड झांका इनटू the bushes झाड़ियों में फ्रॉम ए सेफ़ डिस्टेंस एक सुरक्षित दूरी से। एक सुरक्षित दूरी से वो झाड़ियों में झाँक कर देख रही थी कि कहीं सांप कुछ थोड़ा सा बचा रह गया तो उसको मैं उठा ले जाऊँ। एंड then और तब विद ए श्रिल क्राई तीखे रूप से चिल्लाकर ऑफ़ द कॉन्ग्रेचुलेशन बधाई देते हुए फ्लू अवे उड़ गई। और तीखे स्वर में नेवले को जीत की बधाई देते हुए वो उड़ती चली गई। तो इस तरह से जो नेवला और सांप है उसकी लड़ाई आपने सुनी पूरे पाठ में। वर्डिंग बहुत टफ थी, स्टोरी थी। स्टोरी में बिल्कुल वर्ड्स ऐसे होने चाहिए जो एकदम से समझ में आ जाए, लेकिन ये इंग्लिश इंग्लिश है। तो वहाँ जो लेखक ने लिखा उसके लिए बड़े आसान थे, लेकिन आपके समझने के लिए थोड़े से टफ हैं। तो आप बार बार इनके जो मीनिंग्स हैं आप उनको याद करिएगा और बार बार इसको वर्ड मीनिंग के साथ चैप्टर को क्या करें, हिंदी ट्रांसलेट करें और आपको चैप्टर समझ में आ जाएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.